Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 11 इंग्लिश की पोम जिसका नाम है A Photograph written by Shirley Toulson. ठीक है, तो ये जो पोएम है इसमें हमारी पोएटिस ने हमें बताया है अपनी मदर के बारे में और एक फोटोग्राफ के बारे में, तभी पोएम का नाम है फोटोग्राफ। ठीक है, तो होता क्या है इस पोएम के अंदर, उनकी जो मदर है अब वो नहीं है और वो अपनी मदर को याद करिए, एक मेमोरी वो काइंड ऑफ याद करिए। क्या याद करती हैं वो कि उनकी मदर की एक फ़ोटो थी जिसमें वो एक बीच हॉलीडे पे गई हुई थी और साथ में उनकी मदर की दो बहनें थी, मतलब समझ लो कि उनकी मासियाँ। तो वो कहती हैं कि मेरी मदर जब ज़िंदा थी तो वो उस समय पे ना वो वाली फ़ोटोग्राफ देखती थी और बहुत खुश होती थी देख के, और वो अपने बचपन को याद करती थी कि अरे वाह हम ऐसे घूमने गए थे और ऐसे कैसे हम लोगों को तैयार कर रखा है। देख के वो हंसती थी उस फोटोग्राफ को। उस समय वो बारह साल की करीब होंगी उनकी मदर। और हमारी जो पोइटेस हैं उन्हें क्या याद आता है, उन्हें अपनी मदर उस फोटो को देखते हुए हंसते हुए याद आती है। तो इसमें समझोगे कि आप दो तरीके से दो लोग चीज़ों को याद कर रहे हैं। एक वो अपनी मदर को एक्सप्लेन करती है कि कैसे वो अपने खोए हुए बचपन को याद करती थी, और हमारी जो पोएटिस हैं वो अपनी मदर को याद कर रही है कि कैसे वो जब जिंदा थी तो वो उनके साथ टाइम स्पेंड करती थी और उनकी हंसी को वो याद करती है जैसे वो फोटो देखते हुए हंसा करती थी। ठीक है, और वो जो है इस बात पे उन्होंने ये पोएम लिखी है। ठीक है, तो चलो पढ़ते हैं। बहुत सिंपल, ईजी और बहुत ही ब्यूटीफुल पोएम है ये। ठीक है, तो the cardboard shows me how it was. अब यहाँ पे कार्डबोर्ड मतलब ही फोटोग्राफ से है। देखो क्या होता है, कई बार फोटोग्राफ को कार्डबोर्ड पे पेस्ट कर दिया जाता है सो that photograph अच्छे से स्टोर होके रहे। यानी कि ये बहुत पुराने ज़माने की फ़ोटो है, आप समझ लो उनकी जब मदर भी हमारी ऑथर की जो है पोएटिस की जब बारह साल की थी तब की फ़ोटो है ये। तो ऐसे जो है ना उसको स्टोर अच्छे से, ख़राब ना हो फोटो, तो उसे कार्डबोर्ड पे लगा दिया गया होगा, तो वो उस फोटोग्राफ को ही कार्डबोर्ड कह रही हैं। तो the cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling, each one holding one of my mother's hand and she the big girl some 12 years or so. तो वो कहती है कार्डबोर्ड शोज मी, यानी कि वो जो फोटो थी, फोटो पे क्या दिख रहा था कि जब दो गर्ल कजन्स, यानी कि दो गर्ल कजन्स और उनकी मदर जो है घूमने के लिए गए थे कहाँ पे, बीच पे, each one holding one of my mother's hand, यानी कि उनकी दोनों मासियों ने एक एक ने जो है उनकी मदर का हैंड पकड़ रखा था, मदर उनकी बीच में थी। ठीक है, she the big girl some twelve years और सो, और इस समय पे उनकी एज क्या है, वो बारह साल की है उनकी मम्मी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। All three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera. ठीक है, और क्या कर रही हैं वो उसमें जो है फोटो में क्या पोज दे रही हैं वो समझ लो आप, ये फोटो है उसमें ये हमारी पोएटेस की मदर हो गई, ये उनकी दोनों मासियाँ हो गई। ठीक है, तो कह रही हूँ तीनों जो है उनके हवा में बाल जो है बिल्कुल ऐसे उड़े हैं क्योंकि वो बीच पे हैं उस समय पे, तो उन तीनों ने ऐसे स्माइल कर रही हैं सो that उनके जो अंकल है वो जो फोटो खींच रहे हैं वो उनकी अच्छी सी एक फ़ोटो आ जाए। ठीक है, a sweet face my mother's that was before I was born. तो कितना प्यारा लग रहा था मेरी मदर का उसमें फेस। वो तब की बात है जब मैं पैदा भी नहीं हुई थी, ऑब्वियसली जब उनकी मदर बारह साल की है तो वो समय पे पैदा नहीं हुई थी। ठीक है, अब वो क्या कहती हैं, उस फोटो में और क्या दिख रहा होता है, ऑब्वियसली बीच की फोटो है तो उसमें क्या दिखेगा, समुद्र दिखेगा। अब वो समुद्र के बारे में कुछ बताती हैं जो उस फोटो में दिख रहा था, उस कार्डबोर्ड वाली फोटो में। And the sea which appears to have change less was their terribly transient feet. यहाँ से एग्जाम में बहुत क्वेश्चन बन के आने वाले हैं। अब वो कहती हैं जो सी है, जो समुद्र है उस फोटो के अंदर, वो अभी भी अगर मैं आज भी चली जाऊँ इस सेम जगह पे तो वो समुद्र वैसा का वैसा ही दिखेगा। और वही समुद्र क्या कर रहा था, वही सी की लहरें क्या करी थी मेरी मम्मी की और जो वो दोनों लड़कियां थी, जो मासियाँ थी उनकी, उनके पैरों को, उनके जो पैर थे उनको वॉश कर रहा था। क्योंकि ऐसा ही होता है जब हम बीच पे जाते हैं तो लहरें आती हैं और हमारे पैरों पे आती रहती हैं। तो उसी चीज़ को वो कह रही हैं कि उनके पैरों पे भी लहरें आ रही थी उस फोटो के अंदर। बट यहाँ पे उन्होंने एक मीनिंग छुपाया है। यहाँ पे उन्होंने बोला है and the sea which appears to have change less was their terribly transient feet. अब फीट से पीछे, पैरों से पीछे लिखा है टेरिबली ट्रांजिएंट। इसका मतलब क्या हुआ, देखो ट्रांजिएंट मतलब होता है वो चीज़ जो बिल्कुल भी परमानेंट नहीं होती है। तो यहाँ पे वो हमें ये कहना चाह रही हैं कि जो ह्यूमन लाइफ है देखो वो परमानेंट नहीं है। आज उनकी मदर उनके साथ में नहीं है, उस फोटो में उनकी मदर हैं और वो समुद्र भी है और उसके लहरें भी हैं। तो वो कह रही हैं कि मेरी मदर आज मेरे साथ में नहीं है, बट वो समुद्र अगर मैं आज चली जाऊँ तो आज वो वैसा ही होगा, वो चेंज नहीं हुआ है। यहाँ पे वो हमें नेचर की परमानेंस शो कर रही हैं कि नेचर कितना ब्यूटीफुल है और nature is ever lasting and जो हमारी ह्यूमन लाइफ है वो परमानेंट नहीं है। कहीं ना कहीं वो दुख मना रही है इस बात का that her mother is not there with her. ठीक है, तो वो यही कहती है and the sea which appears to have change less, समुद्र वो तो चेंज नहीं हुआ, नेचर परमानेंट रहता है। ठीक है, was there, washed there, there कौन है, उनकी मदर और उनकी बहनें। टेरिबली ट्रांजिएंट फीट, ट्रांजिएंट मतलब क्या है, नॉन परमानेंट फीट, कि इंसान के पैर कैसे नॉन परमानेंट, आज हम हैं कल नहीं होंगे। ठीक है, तो ये चीज़ वो इसमें एक्सप्लेन कर रही हैं। इस वाले पॉइंट से एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, तो क्वेश्चन आंसर्स के लिए आप फर्स्ट कमेंट चेक कर लेना, वहाँ आपको क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो मिल जाएगी। इस पोएम के हर एक क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो चलो आगे बढ़ते हैं अब हम पोएम को। उससे पहले यहाँ पे पैडलिंग का मीनिंग देख सकते हो। पैडलिंग है ना, two girls cousin went paddling. Paddling मतलब होता है समुद्र के किनारे पे बीच पे वॉक करने को पैडलिंग कहते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम, अब आगे बढ़ते हैं। Some twenty thirty years later she would laugh at the snapshot. See Betty and Dolly, she would say, and look how they dressed is for the beach. तो वो याद करनी है, वो कहते हैं बीस तीस साल जब बीत चुके थे, यानी कि जब उनकी मदर की शादी भी हो गई होगी एंड हमारी ऑथर भी पैदा हो गई थी, वो कहती हैं तब बीस तीस सालों बाद जब भी वो इस फोटो को देखा करती थी, फोटो को यहाँ उन्होंने क्या कहा है, स्नैपशॉट कहा है। फोटो को स्नैपशॉट कहा जाता है, जैसे वो स्नैपचैट है ना, समझ जाओ आप, तो ये स्नैपशॉट कहती है। वो कहती है वो स्नैपशॉट को देखती थी और हंसती थी और कहती थी देखो बेटी को देखो, डॉली को देखो। तो बेटी डॉली कौन हो गई, उनकी मासियाँ हो गई। कहती है और देखो इन्होंने हमें कैसे तैयार करा है बीच के लिए। तो इन्होंने मतलब क्या है, वो कह रही है लुक how they, दे कौन हुए यहाँ पे, मतलब कि हमारी पोएटेस की मदर की भी पेरेंट्स, तो उनके ग्रैंड पेरेंट्स हो गए। वो कहते हैं देखो इन्होंने हमें कैसे तैयार करा है बीच हॉलीडे के लिए। तो ऐसे वो हंसा करती थी देख के।
अब आगे बढ़ते हैं। The sea holiday was her past, mine his a laughter. ये सबसे गहरी लाइन है इस पोएम की। The sea holiday was her past. Her कौन है? हमारी पोएट की मदर, पोएटिस की मदर है, ठीक है। यहाँ पे माइन इज हर लाफ्टर, और उनके लिए क्या है पास्ट? अपनी मदर की हंसी, जैसे वो जब जिंदा थी तो वो हंसा करती थी। Both wry with laboured ease of loss, कहनी है कि बोथ राय, राय मतलब क्या होता है? परेशान होना, क्राई करना, with laboured ease of loss, यानी कि अपने अपने लॉस के लिए। उनकी मदर ने क्या खोया? अपना बचपन, एंड उन्होंने क्या खोया? अपनी मदर नहीं है उनके साथ में अब। तो वो कह रही है बोथ क्राई, क्राई करते हैं, हम दोनों ही परेशान होते हैं, वो तब होती थी, मैं अब होती हूँ, ऑफ दिस लॉस, ये जो लॉस हमारे साथ हुआ है, यानी कि वो काफ़ी दुखी है because her mother is not with her, ठीक है। तो विद दिस ये सेकेंड स्टैंजा कंप्लीट। अब पढ़ते हैं third stanza. Now she's been dead nearly as many years as that girl lived, and of this circumstance there is nothing to say at all. Its silence silences. तो अब वो क्या कह रही है? Now she is dead nearly as many years as that girl lived. Girl कौन? अपनी मदर की कहती हैं कि अब उनकी डेथ को ऑलमोस्ट उतने साल हो गए हैं जितने साल उस बच्ची के थे। कौन सी बच्ची? जो उस फोटोग्राफ के अंदर थी। तो फोटोग्राफ में उनकी मदर की एज बारह साल थी ना, तो वो यही कहना चाह रही है she is been dead nearly as many years as that girl lived, यानी कि ऑलमोस्ट बारह साल हो चुके होंगे अब उनकी मदर को चल बसे, ठीक है। And of this circumstance there is nothing to say at all, और अब इस सर्कमस्टेंस में उनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है। इट्स साइलेंस साइलेंसेस, यानी कि ये शांत जी, ये जो शांति है इस चीज़ की, यानी कि जो एक लाइफ में ना उनके वॉइड क्रिएट हो गया है, एक खालीपन क्रिएट हो गया उनकी लाइफ के अंदर, वो बहुत ज़्यादा परेशान है इस चीज़ से that her mother is not with her, ठीक है। तो यही चीज़ उन्होंने इस पोएम के थ्रू हमें बताई है। लास्ट लाइन में वो कहती है now she is been dead nearly as many years as that girl lived, यानी ऑलमोस्ट ट्वेल्व ईयर्स हो चुके हैं। And of this circumstance there is nothing to say at all, वो कुछ नहीं कह सकती हैं अब इस चीज़ के ऊपर, एंड वो बहुत ही ज़्यादा मन ही मन बहुत परेशान है और साइलेंट हो गई है, यानी कि ऐसे दुख है, रोती नहीं है वो, ठीक है, she don't cry, मन ही मन बहुत शांत हो गई है और एक खालीपन है उनकी लाइफ में। तो विद दिस ये पोएम आपकी कंप्लीट हो गई है। अब इस पोएम की अगर आपको पोएटिक डिवाइसेस चेक करने हैं या फिर अगर समरी, तो ये इस पोएम की एक शॉर्ट समरी है, आप इसको भी रीड कर सकते हो। समरी और नोट्स अगर आपको हैंड रिटन चाहिए या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का स्टडी मटीरियल आपको एक्सेस करना है तो सबके लिए आप मेरी इंस्टाग्राम आईडी चेक कर सकते हो, आपको लिंक दिखा भी होगा स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन आपको हर एक चैप्टर का समरी, नोट्स, और सिर्फ इंग्लिश ही नहीं, ह्यूमैनिटीज़ के सभी subject, physical education, economics, political science, history, सभी के आपको मिल जाएंगे, ऑप्शनल्स के भी नोट्स मिल जाएंगे, तो you can go and check it out. और अगर पोएटिक डिवाइसेस की वीडियो देखनी है तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हो, सभी प्लेलिस्ट गिवन है वहाँ पे, हर एक चैप्टर लाइन वाइज गिवन है, तो प्लेलिस्ट से आपको सब दिख जाएगा। मैंने हर एक पोएम की पोएटिक डिवाइस की भी अलग वीडियो बना दी है। तो with this let's end this video, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and best of luck.